Hello students, welcome to all of you. आप सभी का स्वागत है। आज जो है हम फिर से यूरोप और भारत पाठ को कंटिन्यूटी में देखेंगे। जैसे कि इसके पहले हम सभी ने पुनर्जागरण पुनर्जागरण युग किसे कहते हैं, पुनर्जागरण काल से लाभ क्या हुआ, इसमें किस तरह से छपाई यंत्र का आविष्कार हुआ, इसके बाद हमने धार्मिक सुधार आंदोलन और भौगोलिक खोजों के बारे में पढ़ा था, जिसमें हमने भौगोलिक अन्वेषकों, भू अन्वेषकों के नाम देखे थे, जिसमें बार्थोलोम्यू डायस, क्रिस्टोफर कोलंबस और वास्को दा गामा, इन सभी के बारे में हमने अध्ययन किया था। इसके बाद हमने यूरोप के जो वैचारिक क्रांति हुए, विचारों में जो क्रांति आई, उसके बारे में हमने देखा था। और अंत में हमने देखा था कि क्रांति युग की प्रमुख घटनाएँ जैसे बिल ऑफ राइट्स जो है वह किस तरह से पारित किया गया, अमेरिका का स्वतंत्रता युद्ध यह किस तरह से हुआ, फ्रांस की राज्य क्रांति और औद्योगिक क्रांति, इन सभी के बारे में हमने अध्ययन किया था। आज जो है हम देखेंगे कि किस तरह से पूंजीवाद का उदय हुआ, उपनिवेशवाद का क्या अर्थ है, साम्राज्यवाद किसे कहते हैं और किस तरह से ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी का भारत में साम्राज्य हुआ और अंग्रेज और फ्रांसीसियों के बीच किस तरह से संघर्ष हुए, इसके बारे में हम अध्ययन करेंगे। सबसे पहले हम देखेंगे कि पूंजीवाद का उदय। तो देखिए, जब नए समुद्री मार्गों की खोज हुई, जब नए नए समुद्री मार्ग खोजे गए, जैसे बार्थोलोम्यू डायस जो कि पुर्तगाल के थे, तो उन्होंने भारत, वो भारत की खोज के लिए निकले और अफ्रीका के दक्षिणी छोर पर केप ऑफ गुड होप तक पहुँच जा, पहुँच गए। तो इस तरह से भारत के बदले केप ऑफ गुड होप की खोज हो गई। इसी तरह से इटली के क्रिस्टोफर कोलंबस ये जो है जब निकले तो इन्होंने अमेरिका महाद्वीप के पूर्वी तट पर पहुँच गए और इस तरह से अमेरिका महाद्वीप की खोज हो गई। और इसके बाद वास्को द गामा जो कि पुर्तगाल के थे, वे भी भारत की खोज के लिए निकले। तो ये केप ऑफ गुड होप की परिक्रमा करते हुए भारत के पश्चिमी तट पर स्थित कालीकट पहुँचे और इस तरह से उन्होंने भारत में समुद्री मार्ग से किस तरह से भारत पहुँचा जा सकता है उसकी उन्होंने खोज की। तो जब जो है नए नए समुद्री मार्गों की खोज हुई, उसके पश्चात यूरोप तथा एशिया महाद्वीप के बीच व्यापार का एक नया युग प्रारंभ हुआ।
तो यहाँ पे एक प्रश्न बनता है कि यूरोप और एशिया महाद्वीप के देशों के बीच व्यापार का नया युग कब प्रारंभ हुआ? तो उत्तर स्वरूप हमें मिलता है कि नए समुद्री मार्गों की खोज होने पर यूरोप तथा एशिया महाद्वीप के देशों के बीच व्यापार का एक नया युग प्रारंभ हुआ। समुद्री मार्ग से पूर्वी देशों के साथ व्यापार करने के लिए अनेक व्यापारी आए, परंतु अकेले एक व्यापारी के लिए जहाज़ द्वारा विदेश में माल भेजना संभव नहीं था। और उसका परिणाम यह हुआ कि फलस्वरूप अनेक व्यापारियों ने इकट्ठे आकर व्यापार करना प्रारंभ किया। अभी यहाँ पर एक प्रश्न बनता है कि अनेक व्यापारियों ने इकट्ठे आकर व्यापार करना प्रारंभ किया, कारण लिखो। तो पहला कारण था कि समुद्री मार्गों से पूर्वी देशों के साथ व्यापार करने के लिए अनेक व्यापारी आए, परंतु अकेले एक व्यापारी के लिए जहाज़ द्वारा विदेश में माल भेजना संभव नहीं था, इसलिए भारत में अनेक व्यापारी इकट्ठे आकर व्यापार करना प्रारंभ किया। और इसी में से समभाग पूंजी वाले कई व्यापारिक कंपनियों का उदय हुआ। समभाग पूंजी वाली अर्थात जो समान स्वरूप से पैसे वाली कंपनियाँ थी, तो उन सभी कंपनियों का उदय हुआ। पूर्वी देशों के साथ चल रहा यह व्यापार लाभदायी था। भारत के लिए यह जो पूर्वी देशों के साथ व्यापार चल रहा था, यह सब लाभदायी था और इस व्यापार द्वारा देशों की आर्थिक संपन्नता बढ़ रही थी। अर्थात भारत के साथ जब यूरोपीय देशों ने व्यापार करना प्रारंभ किया तो उनके लिए यह व्यापार जो था वह अधिक लाभदायी था। परिणामतः यूरोप के शासक व्यापारिक कंपनियों को शैक्षणिक, सैनिकी संरक्षण तथा व्यापारिक सुविधा देने लगे। अब भारत में जो व्यापारिक कंपनियाँ थी उन सभी को यूरोप के द्वारा सैनिकी सुरक्षा प्राप्त होने लगी और कई सारी व्यापारिक सुविधाएँ भी वे देने लगे। अब यहाँ पे कारण लिखो के लिए प्रश्न बनता है कि यूरोप के शासक व्यापारी कंपनियों को सैनिक की संरक्षण तथा व्यापारिक सुविधाएँ देने लगे। तो इसके पीछे कारण क्या था कि अनेक व्यापारियों ने इकट्ठे आकर भारत में व्यापार करना प्रारंभ किया और इसी में समभाग पूंजी वाली कई व्यापारिक कंपनियों का उदय हुआ। थर्ड पॉइंट, पूर्वी देशों के साथ चल रहा यह व्यापार लाभदायी था और इस व्यापार द्वारा देशों को आर्थिक संपन्नता बढ़ रही थी। परिणामतः या फलस्वरूप यूरोप के शासक जो थे व्यापारिक कंपनियों को सैनिकी संरक्षण और व्यापारिक सुविधाएँ देने लगे। और इस व्यापार के फलस्वरूप यूरोपीय देशों में संपन्नता, अर्थात वे सुखी और संपन्न हो गए। तो इस प्रकार से इस व्यापार के फलस्वरूप यूरोपीय देशों में धन संचय में वृद्धि होने लगी और इस धन संपत्ति का उपयोग पूंजी के रूप में व्यापार और उद्योग धंधों में किया जाने लगा और परिणाम स्वरूप यूरोप के देशों में पूंजीवादी अर्थव्यवस्था का उदय हुआ। पूंजीवादी अर्थव्यवस्था अर्थात किसी दूसरे देश से अधिक से अधिक लाभ कमाना और उसे अपने देश की प्रगति के लिए इस्तेमाल करना, इस पद्धति से जो व्यापार किया जाता है उसे हम कहते हैं पूंजीवादी अर्थव्यवस्था। अर्थात वह जो है दूसरे देशों में, जैसे यूरोपीय देश जो थे वो भारत में आकर व्यापार करते थे और यहाँ से जो भी लाभ उन्हें मिलता था वे उसे अपने देश की प्रगति के लिए इस्तेमाल करते थे, उपयोग करते थे और वह जो है धन संचयन करते थे अपने देश की प्रगति के लिए। तो इसी प्रकार की जो अर्थव्यवस्था होती है उसे हम पूंजीवादी अर्थव्यवस्था कहते हैं। तो यहाँ पे एक प्रश्न बनता है कि यूरोप के देशों में पूंजीवादी अर्थव्यवस्था का उदय हुआ। तो यहाँ पर फर्स्ट पॉइंट हम लिखेंगे कि व्यापार के फलस्वरूप यूरोपीय देशों ने धन संचयन में वृद्धि होने लगी। दूसरा पॉइंट लिखेंगे कि इस धन संपत्ति का उपयोग पूंजी के रूप में व्यापार और उद्योग धंधों में किया जाने लगा।
और लास्ट पॉइंट हम लिखेंगे, परिणाम स्वरूप यूरोप के देशों में पूंजीवादी अर्थव्यवस्था का उदय हुआ। तो इस तरह से हमने देखा पूंजीवादी अर्थव्यवस्था। अब पूंजीवादी अर्थव्यवस्था पर आपको टिप्पणी के लिए भी पूछा जा सकता है कि टिप्पणी लिखो या संकल्पना लिखो तो ध्यान में रखना है कि जिस अर्थव्यवस्था में उत्पादन के साधन मतलब जो उत्पादन किया जा रहा है तो उत्पादन के साधन निजी स्वामित्व के होते हैं, अर्थात किसी एक व्यक्ति का अधिकार उस पर होता है। इस प्रकार की अर्थव्यवस्था को पूंजीवादी अर्थव्यवस्था कहते हैं। और इस अर्थव्यवस्था में पूंजी श्रमिक, अर्थात काम करने वाला और उद्योगपति के पारस्परिक सहयोग में बड़े पैमाने पर वस्तु का उत्पादन किया जाता है। इनका प्रमुख उद्देश्य होता है कि अधिक से अधिक लाभ कमाना और साथ ही साथ व्यापार वृद्धि के कारण यूरोप के देशों में बड़े पैमाने पर इसी कारण धन संचयन होने लगा था। तो इसी को हम कहते हैं पूंजीवाद। अब हम अगला देखते हैं उपनिवेशवाद, कि उपनिवेशवाद क्या है। तो उपनिवेशवाद उपनिवेशवाद का अर्थ होता है कि जब आर्थिक दृष्टि से संपन्न तथा सैनिकी दृष्टि से बलशाली कोई देश अपनी सामर्थ्य के बल पर किसी भूप्रदेश पर अपना अधिकार जमा कर वहाँ अपनी बस्ती बसाता है और अपना राजनीतिक अधिकार स्थापित करता है, तब ऐसा कहा जाता है कि वहाँ पर उस देश ने उपनिवेशवाद की स्थापना की है। और यही जो है उपनिवेशवाद कहलाता है। ये प्रक्रिया जो है, अर्थात सैनिकी बल के, सैनिकी बल पर और धन के बल पर कमज़ोर राज्यों पर अपना अधिकार, अपना स्वामित्व स्थापित कर लेना, यही कहलाता है उपनिवेशवाद। तो ये देखते हैं कि उपनिवेशवाद क्या है कि किसी देश के कुछ लोगों द्वारा दूसरे भूप्रदेश में किसी विशिष्ट क्षेत्र में अपनी बस्ती बसाने को उपनिवेशवाद स्थापित करना कहते हैं। अब यहाँ पे एक प्रश्न पूछा जा सकता है आपको कि उपनिवेश स्थापित करना किसे कहते हैं?
तो उसके लिए बहुत ज़रूरी ध्यान रखना आपको कि किसी देश के कुछ लोगों द्वारा दूसरे भूप्रदेश में किसी विशिष्ट क्षेत्र में अपनी बस्ती बसाने की प्रक्रिया को उपनिवेश स्थापित करना कहते हैं। और किसी आर्थिक सैनिकी दृष्टि से बलशाली देश का अपनी सामर्थ्य के बल पर किसी भूप्रदेश को व्याप्त कर उस भूप्रदेश में अपना राजनीतिक वर्चस्व स्थापित करना, यह जो है उपनिवेशवाद कहलाता है। अब यहाँ पे पूछा जा सकता है आपको कि उपनिवेशवाद किसे कहते हैं? तो यहाँ पर उत्तर स्वरूप आपको लिखना होगा कि किसी आर्थिक और सैनिकी दृष्टि से बलशाली देश का अपनी सामर्थ्य के बल पर किसी भूप्रदेश को व्याप्त कर उस भूप्रदेश में अपना राजनीतिक वर्चस्व स्थापित करना ही उपनिवेशवाद कहलाता है। और इस तरह से यूरोपीय देशों की इसी उपनिवेशीवादी, ये जो उपनिवेशवादी मानसिकता थी, तो मानसिकता में से साम्राज्यवाद का उदय हुआ। तो यहाँ पे एक प्रश्न बनता है कि साम्राज्यवाद का उदय किस प्रकार से हुआ? तो उत्तर स्वरूप हमें मिलता है कि यूरोपीय देशों की उपनिवेशीवादी मानसिकता में से साम्राज्यवाद का उदय हुआ। अब यहाँ पर आपको उपनिवेशवाद पर टिप्पणी लिखो के लिए प्रश्न पूछा जा सकता है, जिसमें आप उपनिवेशवाद की परिभाषा बताओगे और इसके साथ ही साथ बताओगे कि एशिया और अफ्रीका महाद्वीप के दोनों देशों का आर्थिक शोषण करने के उद्देश्य से यूरोपीय देश वहाँ की सत्ता को छीन कर वहाँ अपने उपनिवेशवाद अर्थात अपने उपनिवेश स्थापित कर लेते थे। अब हम देखते हैं कि साम्राज्यवाद क्या है और उसका प्रभाव पूर्वी देशों पर क्या पड़ा। तो साम्राज्यवाद, अब इसके नाम से ही पता चल रहा है कि साम्राज्य का विस्तार करना, उसी को कहा जाता है साम्राज्यवाद। तो विकसित राष्ट्रों द्वारा अविकसित राष्ट्रों पर अपना समग्र वर्चस्व स्थापित करना और अनेक नए उपनिवेश स्थापित करना ही साम्राज्यवाद कहलाता है। अब यहाँ पे आपको एक प्रश्न पूछा जा सकता है कि साम्राज्यवाद किसे कहते हैं? तो ध्यान में रखना है कि साम्राज्यवाद अर्थात विकसित राष्ट्रों द्वारा अविकसित राष्ट्रों पर अपना समग्र वर्चस्व स्थापित करना, समग्र अर्थात पूरा, अपना पूरा वर्चस्व स्थापित करना और अनेक नए उपनिवेश की स्थापना करना ही साम्राज्यवाद कहलाता है। अब साम्राज्यवाद जो है, अपने राज्य की भौगोलिक सीमा के पार के भूभाग पर अपनी सत्ता स्थापित करना, इसे ही साम्राज्यवाद कहते हैं। मतलब अपनी जो सीमा है उसे छोड़कर दूसरे देशों पर अपना अधिकार स्थापित करना ही साम्राज्यवाद कहलाता है। अब साम्राज्यवाद जो है, यह सैनिकी दृष्टि से बलवान जो यूरोपीय राष्ट्र थे, तो यूरोपीय राष्ट्रों की साम्राज्यवादी नीति के सामने कोई भी टिक नहीं पाता था। तो न टिक पाने के कारण एशिया और अफ्रीका महाद्वीप के देश जो थे वह इनके गुलाम बन गए। तो एशिया और अफ्रीका महाद्वीप के अनेक देश यूरोपीय राष्ट्रों की इस साम्राज्यवादी महत्वाकांक्षा के शिकार बने। उसके पीछे कारण यही था कि यूरोपीय देश जो थे यह सैनिकी दृष्टि से शक्तिशाली थे और इनकी शक्तिशाली होने के कारण एशिया और अफ्रीका महाद्वीप के जो देश हैं वह इनके गुलाम बन गए। अब यहाँ पे खाली स्थान के लिए भी प्रश्न पूछा जा सकता है कि खाली स्थान महाद्वीप के अनेक देश यूरोपीय राष्ट्रों की साम्राज्यवादी महत्वाकांक्षा के शिकार बने। तो उत्तर स्वरूप हमें मिलता है एशिया और अफ्रीका, कि एशिया और अफ्रीका महाद्वीप के अनेक जो देश थे वह साम्राज्यवादी के शिकार बने। अब साम्राज्यवादी जो है यह औद्योगिक क्रांति के बाद साम्राज्यवाद बढ़ने लगा और इस तरह से बीसवीं शताब्दी का अंत हो गया। तो साम्राज्यवाद के कारण ही बीसवीं शताब्दी का अंत हुआ। अब हम आगे देखेंगे कि किस तरह से ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी का भारत में साम्राज्यवाद स्थापित हुआ, किस तरह से ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने भारत में साम्राज्यवाद की स्थापना की। तो यहाँ पर भारत में अपना व्यापारिक एकाधिकार प्राप्त करने के लिए यूरोपीय सत्ताओं के बीच कांटे की प्रतिद्वंदी चल रही थी। अर्थात जो भी यूरोपीय देश थे वो आपस में ही लड़ने लगे, क्योंकि उन्हें भारत पर अपना एकाधिकार चाहिए था। तो इस प्रकार से 1600 ईस्वी में अंग्रेजों ने भारत में व्यापार करने हेतु ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना की थी।
तो यहाँ पे एक प्रश्न पूछा जा सकता है कि अंग्रेज़ों ने भारत में ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना कब और क्यों की थी? तो यहाँ पर सोलहवीं, सोलह सौ ईस्वी में अंग्रेज़ों ने भारत में व्यापार करने हेतु ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना की थी। रिक्त स्थान के लिए भी पूछा जा सकता है कि अंग्रेज़ों ने भारत में व्यापार करने हेतु खाली स्थान की स्थापना की थी। तो किसकी स्थापना की थी उन्होंने? ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना की थी। और इस कंपनी ने जहांगीर बादशाह से अनुमति प्राप्त करके सूरत में गोदाम की स्थापना भी उन्होंने की। तो यहाँ पर एक प्रश्न और बनता है कि अंग्रेज़ों ने किसकी अनुमति से सूरत में गोदाम की स्थापना की? तो उस समय जहांगीर का राज्य था। तो जहांगीर बादशाह की अनुमति से अंग्रेज़ों ने सूरत में गोदाम की स्थापना की और इस कंपनी द्वारा भारत का इंग्लैंड के साथ व्यापार चलता था। अर्थात ईस्ट इंडिया कंपनी जो थी, इस कंपनी का भारत का, इस कंपनी द्वारा ही भारत का इंग्लैंड के साथ व्यापार चलता था। तो यहाँ पे एक प्रश्न और पूछा जा सकता है कि था कि भारत का इंग्लैंड के साथ व्यापार किस कंपनी के द्वारा चलता था? तो उत्तर स्वरूप हमें मिलता है कि भारत का इंग्लैंड की कंपनी इंग्लैंड के साथ ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के द्वारा व्यापार चलता था। अब इसी कड़ी में हम देखेंगे, जैसे मैंने कहा कि यूरोपीय सभी देश भारत पर एकाधिकार चाहते थे, तो अब हम देखेंगे कि अंग्रेज़ और फ्रांसीसियों के बीच किस कारण संघर्ष हुआ और उसका क्या परिणाम हुआ। तो भारत में चल रही व्यापारिक होड़ में अंग्रेज़ और फ्रांसीसी एक दूसरे के प्रतिद्वंदी थे। तो यहाँ पर प्रश्न पूछा जा सकता है कि भारत में चल रही व्यापारिक होड़ में कौन से देश एक दूसरे के प्रतिद्वंदी थे? तो यहाँ पर अंग्रेज़ और फ्रांसीसी एक दूसरे के प्रतिद्वंदी थे और इस प्रतिद्वंदिता के चलते, प्रतिद्वंद्विता मतलब कॉम्पिटिटर्स, तो इस प्रतिद्वंदिता के चलते अंग्रेज़ और फ्रांसीसियों के बीच तीन युद्ध हुए। और ये जो युद्ध है, ये युद्ध कर्नाटक युद्ध के रूप में जाने जाते हैं। और तीसरे कर्नाटक युद्ध में अंग्रेज़ों ने फ्रांसीसियों को निर्णायक रूप से पराजित किया था। तो यहाँ पे एक प्रश्न पूछा जा सकता है कि कर्नाटक युद्ध किसे कहते हैं? तो यहाँ पे उत्तर स्वरूप मिलता है कि भारत में चल रही व्यापारिक होड़ में अंग्रेज़ और फ्रांसीसी एक दूसरे के प्रतिद्वंदी थे और इस प्रतिद्वंदिता के चलते अंग्रेज़ और फ्रांसीसियों के बीच तीन युद्ध हुए और इसी को कर्नाटक युद्ध के नाम से जाना जाता है। खाली स्थान के रूप में पूछा जा सकता है कि खाली स्थान युद्ध में अंग्रेज़ों ने फ्रांसीसियों को निर्णायक रूप से पराजित किया। तो तीसरे कर्नाटक युद्ध में अंग्रेज़ों ने जो है फ्रांसीसियों को पराजित कर दिया और इससे फ्रांसीसियों की पराजय हुई। तो परिणाम स्वरूप, इसका परिणाम क्या हुआ कि परिणाम स्वरूप भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी के सम्मुख कोई भी प्रबल यूरोपीय प्रतिस्पर्धी बचा नहीं था। अब यहाँ पे कारण लिखो के लिए प्रश्न पूछा जा सकता है कि भारत में ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के सम्मुख कोई भी प्रबल यूरोपीय प्रतिस्पर्धी बचा नहीं था। कारण लिखो। तो उसका प्रमुख कारण हम यही लिखेंगे, फ़र्स्ट पॉइंट लिखेंगे कि भारत में व्यापारिक एकाधिकार प्राप्त करने के लिए अंग्रेज़ों और फ्रांसीसियों इन दोनों यूरोपीय सत्ताओं में कांटे की प्रतिद्वंदिता चल रही थी। दूसरा पॉइंट हम लिखेंगे, इस प्रतिद्वंदिता में दोनों सत्ताओं के बीच तीन युद्ध हुए और इन युद्धों को कर्नाटक युद्ध के नाम से जाना जाता है। उसके बाद हम थर्ड पॉइंट लिखेंगे कि तीसरा कर्नाटक युद्ध निर्णायक युद्ध सिद्ध हुआ और इसमें फ्रांसीसियों की पराजय हुई। फ्रांसीसियों की इस पराजय के पश्चात अब भारत में अंग्रेज़ों का कोई भी प्रबल प्रतिस्पर्धी नहीं बचा। तो इस तरह से आज हमने देखा कि किस तरह से पूंजीवाद का उदय हुआ। पूंजीवाद के कारण उपनिवेशवाद की स्थापना हुई। उपनिवेशवाद ने साम्राज्यवाद को जन्म दिया और साम्राज्यवाद होने के बाद यूरोपीय देश जो थे भारत पर एकाधिकार चाहते थे, जिसके कारण उन्होंने ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना की और इसके बाद जो है यहाँ पर इंग्लैंड और फ्रांस के बीच युद्ध हुआ।